हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel Sk Jobs Gyan में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि central selection board of constable के द्वारा जो है आपकी फ़ोटो और सिग्नेचर के लिए बोला गया है। तो दोस्तों, किन किन कैंडिडेट्स को फ़ोटो और सिग्नेचर के लिए बोला गया है उसी के बारे में हम आपको बताने वाले हैं कि आप जो उसका फ़ोटो और सिग्नेचर है वो कैसे अपलोड करोगे और किन किन स्टूडेंट्स को बोला गया है कि वो अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर दोबारा से अपलोड करें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसकी लिस्ट बताते हैं कि किन किन बच्चों को जो है फ़ोटो और सिग्नेचर दोबारा से अपलोड करना है और वो आ, आप कैसे करोगे। तो दोस्तों, इसकी जो नोटिस है वो आपको आया है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसका जो है नोटिस पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको बताया गया विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार बीस बिहार पुलिस में सिपाही पद हेतु के संबंध में सूचित करना है कि निम्नांकित अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन में अपना फ़ोटो और हस्ताक्षर अपलोड नहीं किया गया है अथवा अस्पष्ट है, तो इन बच्चों को जो है अपने जो फ़ोटो और सिग्नेचर हैं वो दोबारा अपलोड करने पड़ेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, कैंडिडेट नेम और कैंडिडेट फादर नेम को मिलाकर आप अपने अपने रजिस्ट्रेशन नंबर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें जो है कुछ बच्चों को दोबारा से बोला गया है। तो दोस्तों, इसमें जो कुल आपके स्टूडेंट्स हैं वो दो सौ अट्ठाईस बच्चों को बोला गया है कि आपने जो है दोबारा अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं। तो दोस्तों, इसके बाद इसमें आपको बोला गया है कि उपरोक्त अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वे अपना रंगीन फोटोग्राफ विज्ञापन में वर्णित शर्तों के अनुरूप दो माह के अंदर का खींचा हुआ, जिसका बैकग्राउंड आपका सफ़ेद होना चाहिए, पंद्रह से बीस के बी के बीच का, और हस्ताक्षर अंग्रेजी एवं हिंदी में काली अथवा नीली स्याही से अलग-अलग पंद्रह से बीस के बी के बीच J P G, J P E G और जी I F format में स्कैन कर दिनांक इक्कीस एक दो हज़ार इक्कीस से सताईस एक दो हज़ार इक्कीस तक परिषद की website W W W dot C S B C dot B I H dot N I C dot in के बिहार पुलिस टैब पर दिए गए लिंक पर लॉगिन कर पुनः अपलोड कर सकते हैं। यह अंतिम अवसर है। इसके बाद ऑनलाइन आवेदन पत्र में किसी भी प्रकार की त्रुटि पाए जाने पर बिना किसी सूचना के आवेदन को रद्द कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आपने जो इसका फ़ोटो है वो कैसे अपलोड करना है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा, तभी आप जो है अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए जो आपका साइज़ बताया गया है वो आपका पंद्रह से पच्चीस के बी के बीच में जो है आपका फ़ोटो और सिग्नेचर होने चाहिए और फ़ोटो का जो बैकग्राउंड है वो वाइट होना चाहिए, सफ़ेद बैकग्राउंड वाली फ़ोटो को ही मान्य किया जाएगा। और दोस्तों, जो आपके सिग्नेचर हैं वो ब्लैक या ब्लू पेन से होने चाहिए, तभी उसको जो है स्वीकार किया जाएगा। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आप इसे कैसे अपलोड करोगे। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग भी आपको यहाँ पर लिंक दिया गया है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्ट इसे ओपन कर पाओगे। तो दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद हमारे पास एक न्यू टैब ओपन होगा। तो दोस्तों इसमें आपने क्या करना है कि सबसे पहले अपना कैंडिडेट लॉगिन करना है, उसके बाद ही आप जो है अपना फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड कर पाओगे। तो दोस्तों आपने स्टेप वन अपलोड फ़ोटोग्राफ पर जाना है और आपने यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर मोबाइल नंबर, उसके बाद आपने यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। उसके बाद कैप्चा भरने के बाद आपने इसे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको जो है वहाँ पर अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर दोबारा अपलोड करने हैं। तो दोस्तों जो आपका फ़ोटो और सिग्नेचर का साइज़ है वो पंद्रह से पच्चीस के बी तक ही होना चाहिए, अगर इससे ज़्यादा भी होगा तो भी ये स्वीकार नहीं किया जाएगा। और दोस्तों जो आपका फ़ोटो का बैकग्राउंड है वो बिल्कुल वाइट होना चाहिए और आपकी जो फ़ोटो है वो टू मंथ्स दो माह के भीतर खींची होनी चाहिए, तभी वो एक्सेप्ट की जाएगी। तो दोस्तों ये आपके पास लास्ट चांस है, इसके बाद आपको कोई चांस नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों जिनका ये क्लियर नहीं होगा उनके जो आवेदन है वो रद्द कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको इसमें कोई दिक्कत आती है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।